नेफरोटिक सिंड्रोम के बारे में बात करते हैं, किड्नी में नेफरोंस होते हैं, नेफरोंस का एक पार्ट ग्लोमेरुलस जो की स्मॉल ब्लेड वेसल से बना है, इनका काम है कि ये ब्लेड को फिल्टर करते हैं, नेफरोटिक सिंड्रोम की कंडिशन में ग्लोमेरुलस की ज में develop हो जाता है ब्लड में albumin का level maintain करने के लिए liver albumin का production बढ़ा देता है albumin जो की protein है इसका production बढ़ाते बढ़ाते liver lipoprotein का production भी बढ़ा देता है जिसके कारण blood में lipid का level बढ़ जाता है immunoglobulins जो की body को infection से बचाते है kidney से इनका भी loss होने लगता है और patient को recurrent infections होने लगते है antithrombin 3 यह एक protein है जो की blood clot को तोड़ने में काम आता है इसका loss भी body से होने लगता है और clods बनने लगते है